NSDL BRANCH ID में टॉपअप यानी रिचार्ज करने के लिए आपको बैक ऑफिस में लॉगिन होना है। उसके बाद टीन लिमिट इनहेंस पे आकर के जो भी अमाउंट आपको डिपॉजिट करना है, आप सिंपली जो है सो रिसिप्ट डिपॉजिट डिपॉजिट अमाउंट पे क्लिक करके आगे गो पे क्लिक करेंगे। जैसे आप गो पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट आपको बिल्डेक्स और भीम यूपीआई का पेमेंट्स मोड आपको देखने को मिल जाएंगे। सिंपली आप जो भी एक सेलेक्ट करके और पे नाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप पे नाउ पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपकी ब्रांच कोड और अमाउंट देखने को मिल जाएगा। आप जिस भी यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं उनका वर्चुअल यूपीआई एड्रेस डालेंगे। जैसे मैं हम अभी यहाँ पे अपना यूपीआई एड्रेस जो यूपीआई होता है उसे डाल देते हैं, ताकि उसी यूपीआई पे जो है सो पेमेंट रिक्वेस्ट जाए और फिर पुनः पेमेंट रिक्वेस्ट कंप्लीट होने के बाद ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो पाए। तो जैसे हम यहाँ पे यूपीआई आईडी डालने के बाद सबमिट करेंगे, जस्ट ए फ्यू सेकंड में हमारा यहाँ पे रिक्वेस्ट जाएगा। अभी हमारा यूपीआई आईडी जो है सो not found यानी मिस्टेक हो गया, हमने सही से नहीं डाला। तो हम सबसे पहले यूपीआई आईडी सही से डालेंगे, उसके बाद फिर ट्रांजैक्शन आगे सबमिट करेंगे। जैसे हम सबमिट करेंगे तो देख सकते हैं हमारा जो है सो request successfully steel city security limited द्वारा जो है सो जा चुका है उस यूपीआई पे जिसे हम अभी एंटर किए थे, जिसमें चार मिनट का समय रहता है। तो वापस हम आएंगे तो देख सकते हैं हमारा फ़ोनपे में इस तरीके का जो है सो ये रिक्वेस्ट आया है पेमेंट के लिए। तो हम पे पे क्लिक करेंगे। जैसे हम पे पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा रिक्वेस्ट जो है सो स्टील सिटी सिक्योरिटी लिमिटेड की तरफ से है, इसे हम पे पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना यूपीआई पिन डाल करके जो है सो हम सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और यूपीआई पिन डालने के बाद हमारा ट्रांजैक्शन जो है सो कंप्लीट होगा। तो चलिए हम फटाफट पे पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे अपना यूपीआई पिन इंटर करते हैं। यूपीआई पिन इंटर करने के बाद सिंपली आप इस यहाँ पे आपका जो है सो ट्रांजैक्शन सिक्योरली होने लगेगा। देख सकते हैं हमारा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया। जब हम वापस यहाँ पे आएंगे सिस्टम पे तो देखेंगे कि हमारा transaction, your transaction is successful, limit will be enhance within sixty minutes. ये एक फॉर्मेलिटी है, लेकिन बहुत ही जल्दी जैसे आपकी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाती है within one to ten minutes में जो है सो आपका ब्रांच आईडी में पैसा लोड हो जाते हैं। ठीक है, चलिए हम अभी इसे क्लोज करते हैं और वापस चलते हैं NSDL login manager में और वहां जा कर के हम अपनी जो है सो ब्रांच आईडी लॉगिन करेंगे, यूज़र आईडी डाल करके, और देखेंगे कि हमारा पॉपअप टॉपअप जो है सो हुआ है या नहीं। चलिए हम यहाँ से लॉग आउट हो चुके हैं सक्सेसफुली। अब हम यहाँ जो है सो सक्सेसफुली जब यहाँ पे आप अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड कैप्चर फिलअप करके जब आप लॉगिन मारिएगा, लॉगिन कीजिएगा, लॉगिन करने के बाद जो है सो आपको यहाँ पे आपका ब्रांच आईडी में पैसे लोड हुए हैं या नहीं वो दिख जाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पे सबमिट कर देते हैं, लॉगिन हो जाते हैं।
जैसे हम लॉगिन करेंगे तो लोकेशन ऑथोराइज एक्सेस मांगा जाएगा, I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद authentication, login authentication two step verification के लिए आप चाहे ईमेल या मोबाइल नंबर पे ओटीपी जनरेट करवा सकते हैं। जो ओटीपी जनरेट हुआ है वो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर, अदरवाइज अगर आप ईमेल का ऑप्शन चॉइस किए हैं तो ईमेल में जाएगा। कुछ इस प्रकार से हमारा रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ चुका है। अभी हम इस ओटीपी को सिंपली वहाँ पे फिलअप कर देंगे, पचास तिरसठ चौवन, पचास तिरसठ चौवन। उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ सबमिट पे क्लिक करेंगे, देख सकते हैं हम सक्सेसफुली NSDL BRANCH ID में लॉगिन हो चुके हैं। ये हमारा होम पैनल है और जैसे हम जो है सो यहाँ पे यूज़र इसमें जा कर के हम फॉर्म 49 पे क्लिक करेंगे एक्सेप्टेंस में। उसके बाद यहाँ से हमारा राइट साइड में जो है सो कॉर्नर में अवेलेबल लिमिट दिख जाएगा। तो हमारा जो है सो रिचार्ज सक्सेसफुली डन हो चुका है, मनी भी लोड हो चुका है। कुछ इस प्रकार से आप अमाउंट को लोड कर सकते हैं, साथ ही साथ चेक कर सकते हैं। अगर आप भी चाहते हैं NSDL BRANCH ID लेना और पैन कार्ड में काम करके अतिरिक्त कमाई कमाई करने की सोच रहे हैं तो तुरंत कांटेक्ट करें दिए गए नंबर पर।